मैं Jitendra Malwa study YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि आज की इस वीडियो में हम क्या देखेंगे, profit and loss देखेंगे। तो profit and loss के क्वेश्चन नॉर्मल भी देखेंगे, बेसिक लेवल के भी देखेंगे और मॉडरेट भी देखेंगे। तो इसमें सारे के सारे क्वेश्चन इंक्लूड होंगे। तो आइए बिना किसी देरी के हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, सुधा ने एक गुड़िया पाँच सौ रुपये में खरीदी और पंद्रह परसेंट की हानि पर बेच दिया। गुड़िया का विक्रय मूल्य ज्ञात करना है। तो सबसे पहले एक बात हमें जान लेनी चाहिए। तो इस वीडियो में हम क्या करेंगे, इस वीडियो में हम बिल्कुल बेसिक जानकारी भी लेंगे कि हम किस प्रकार से बटे के नीचे रखते हैं, वो क्यों और क्या चीज़ रखते हैं, और बटे के ऊपर जो अपॉन के ऊपर होती है वो क्या चीज़ होती है। सबसे मेन बात ये होती है, बटे का मतलब ये होता है कि कोई नंबर है, कोई नंबर है जैसे कि 25 बराबर है पाँच इंटू पाँच के, तो ये बराबर है, तो इसको हम किस प्रकार से लिख सकते हैं, इसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि 25 बटे में पाँच इंटू पाँच बटे में पाँच इंटू पाँच। तो इसको हमें ध्यान से रख ध्यान रखना पड़ेगा कि बराबर वाली वैल्यू को हम बटे में भी रख सकते हैं, लेकिन बटे में रखेंगे कब, जब ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू बराबर होगी, अर्थात बरा, बराबर के दोनों तरफ की जो वैल्यू होगी वो आपस में क्या होना चाहिए, बराबर होनी चाहिए, तब जाकर के हम बराबर में रख सकते हैं। उसी प्रकार के बटे के ऊपर और बटे के नीचे ये वाली वैल्यू भी, इस वाली वैल्यू की यूनिट क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। यूनिट का मतलब ये है, यूनिट का मतलब ये, अगर ये विक्रय मूल्य है, ये विक्रय मूल्य है, ठीक है ना, क्या है, विक्रय मूल्य, तो ये भी क्या होना चाहिए, विक्रय मूल्य होना चाहिए, विक्रय मूल्य होना चाहिए। अगर ये अगर अमाउंट है, ये अमाउंट है, अब अमाउंट तो हमें ब्याज में मिलेगा तो विक्रय मूल्य ही रखेंगे। अब उसके बाद में बटे के नीचे और क्या रखाता है, बटे के नीचे रखाता है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य। और क्रय मूल्य कब रखाता है, क्रय मूल्य तब रखाता है नीचे जब हमें या तो लाभ निकालना होगा या हानि निकालनी होगी। या तो लाभ या हानि निकालने पर हम किस पे निकालते हैं, क्रय मूल्य पर निकालते हैं। लेकिन और बाकी कंडीशन में, और बाकी कंडीशन में बराबर के ऊपर वाली वैल्यू और नीचे वाली वैल्यू क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए, वैल्यू नहीं यूनिट समान होनी चाहिए। अगर ये विक्रय मूल्य है तो ये भी क्या होना चाहिए, विक्रय मूल्य। अब ऊपर क्या होगा, ऊपर क्या होगा, ऊपर होगा नंबर, क्या होगा, नंबर होगा। और नीचे क्या होगा, या तो हमारा क्या होगा, अनुपात वाली वैल्यू होगी, क्या होगी, अनुपात वाली वैल्यू होगी, या प्रतिशत वाली वैल्यू हो जाएगी, या प्रतिशत वाली वैल्यू हो जाएगी, ठीक है ना। और क्या कर सकते हैं, बटे की ये बटा है अर्थात ये अपॉन है, ऊपर अगर लाभ है, ऊपर लाभ है तो नीचे भी क्या होना चाहिए, लाभ। अब ऊपर लाभ नंबर में होगा, नंबर में होगा या फिर कोई संख्या में होगा, और नीचे लाभ क्या होगा, या तो प्रतिशत में होगा या फिर किसमें होगा, अनुपात में होगा।
उसी प्रकार से अगर ऊपर हानि है तो नीचे भी क्या होनी चाहिए, हानि होनी चाहिए। और यहाँ प्रतिशत में होगी या फिर अनुपात में होगी या फिर अनुपात वाली वैल्यू में होगी, और यह किसमें होगी, नंबर में। अर्थात हम ये जान सकते हैं कि बटे में हम तभी रख सकते हैं ऊपर वाली वैल्यू नीचे वाली वैल्यू की यूनिट समान हो, ऊपर वाली वैल्यू की नीचे वाली वैल्यू की क्या हो, यूनिट समान हो। और इसके अलावा हाँ, और क्रय मूल्य कब रहता है, जब हम लाभ या हानि ज्ञात करते हैं, जब हम लाभ या हानि ज्ञात करते हैं तब। या, या फिर इसके अलावा क्या होगा, ऊपर वाली वैल्यू नीचे वाली वैल्यू दोनों ही क्या होनी चाहिए, समान होनी चाहिए। अब ये हमने बेसिक फंडामेंटल कुछ बिंदु हमने या फिर पॉइंट देख लिए थे। तो हम देखेंगे सुधा ने गुड़िया पाँच सौ रुपये में खरीदी और पंद्रह परसेंट हानि पर बेच दी और पंद्रह परसेंट हानि पर बेच दी, तो उसका विक्रय मूल्य बताना है। तो समझना, पाँच सौ रुपये में खरीदी और बेच कितने में दी, पंद्रह परसेंट हानि पर। अर्थात कोई वस्तु अपने आप में सौ परसेंट में होगी उसकी कीमत, तो पंद्रह परसेंट हानि हो गई तो अर्थात वो वैल्यू कितनी बची होगी, पिचासी परसेंट बची होगी। तो इसका क्या निकालना है, पिचासी परसेंट निकालना है। और परसेंट निकालने के लिए अपन क्या लगाएंगे, हंड्रेड लगाएंगे। जीरो से जीरो, दो जीरो नीचे है तो दो जीरो ऊपर की हो गई। पाँच से कैंसिल आउट करेंगे तो आठ पंच चालीस और पचम पच्चीस यानी कि चार सौ पच्चीस उसका क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा, सेलिंग प्राइस हो जाएगी उसकी। तो पाँच सौ रुपये में खरीदी गई वस्तु चार सौ पच्चीस रुपये में बेची जाएगी और उसको कितने परसेंट हानि हो जाएगी, पंद्रह परसेंट हानि हो जाएगी। तो चार सौ पच्चीस कहाँ दिया आपको, डी नंबर ऑप्शन में दिया, चार नंबर ऑप्शन में दिया। अब एक तरीका और मैं अपना खुद का बताना चाहूँगा कि मैं जब क्वेश्चन करता हूँ विक्रय मूल्य वाले, लाभ हानि वाले या फिर परसेंटेज निकालने वाले, तो कैसे निकालेंगे, तो उसको कैसे निकालते हैं। जैसे कि बात करते हैं हम, कोई वैल्यू यहाँ पर क्या है, पंद्रह हज़ार है, और कोई वैल्यू यहाँ पर क्या है, बीस हज़ार है, और कोई वैल्यू यहाँ पर कितनी है, तीस हज़ार है, या फिर तीन हज़ार देख लो, क्या देख लो, तीन हज़ार। अब देखो ये अपने आप में कितनी परसेंट, हंड्रेड परसेंट, ये अपने आप में कितनी कितनी परसेंट, हंड्रेड परसेंट, ये अपने आप में कितनी परसेंट, हंड्रेड परसेंट। जब ये अपने आप में हंड्रेड परसेंट है तो एक अंक के पहले पॉइंट लगा दूंगा, यहाँ भी एक अंक के पहले पॉइंट लग जाएगा। तो नीचे कितनी परसेंट बची है, दस परसेंट बची है, और ऊपर कितने बचे हैं, तीन सौ बचे हैं। एक अंक के पहले पॉइंट लगा दिया, एक अंक के पहले पॉइंट लगा दिया, ऊपर कितना बचा है, दो हज़ार बचा है, और नीचे कितना बचा है, दस परसेंट बची है। एक अंक के पहले पॉइंट, एक अंक के पहले पॉइंट, यानी कितना बचा है, पंद्रह सौ बचा है, और नीचे कितना बचा है, दस। तो देखो यहाँ पर पंद्रह सौ है, यहाँ पर दो हज़ार है, यहाँ पर तीन सौ रुपये है, लेकिन नीचे परसेंटेज क्या है, दस ही परसेंट है। यानी कि नंबर, नंबर में तो वैल्यू चेंज हो सकती है, लेकिन परसेंटेज वैल्यू में चेंज नहीं होगी।
इससे क्या सीखे हम कि कोई सी भी वैल्यू हो, कोई सी भी वैल्यू हो, अगर एक अंक के पहले पॉइंट लगाया, कोई सी भी वैल्यू हो, ये सौ परसेंट होती है अपने आप में, अगर एक अंक के पहले पॉइंट लगाया तो वो अपने आप में कितनी रह जाती है, दस परसेंट रह जाती है। अगर फिर अगर दो अंक के पहले पॉइंट लगाएंगे तो वो अपने आप में कितनी परसेंट रह जाएगी, एक परसेंट रह जाएगी। तो यही मैं सिखाना चाह रहा हूँ कि अगर किसी भी नंबर के एक अंक के पहले पॉइंट लगा देते हैं तो वो दस परसेंट रह जाती है अपने आप में, और दो अंक के पहले पॉइंट लगा देते हैं तो वो अपने आप में एक परसेंट रह जाती है। तो इस कॉन्सेप्ट से हम कितने अच्छे लेवल से क्वेश्चन सोल्व कर लेंगे। तो आइए इस क्वेश्चन को करते हैं। ये तो कर लिया हमने, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये अगला क्वेश्चन देखो, अगले क्वेश्चन को सोल्व करते हैं हम कि कृष्ण वल्लभ ने एक घोड़ा ढाई सौ रुपये में खरीदकर चार परसेंट का, वैसे ढाई सौ रुपये में घोड़ा आता कहाँ है, वो तो क्वेश्चन है, उसमें टाइप हो गया होगा, लेकिन इतने कम रुपए में घोड़ा थोड़ी ना आता है। ढाई सौ रुपये में खरीदकर चार परसेंट लाभ पर बेच दिया, घोड़े का विक्रय मूल्य बताना है। तो आपको समझना है। अब मैं पॉइंट वाली वैल्यू को बता दूं आपको सबसे पहले तो कि भाई cp कितनी थी, ढाई सौ रुपये थी। आपको निकालना है sp। अब इस sp में क्या है, cp भी मौजूद है और प्रॉफिट भी मौजूद है। तो cp अपने आप में कितना है, ढाई सौ रुपये, और प्रॉफिट कितना है, चार परसेंट। तो इसका चार परसेंट निकाल लेते हैं। तो आपसे मैंने बोला एक अंक के पहले पॉइंट लगा देते तो वो दस परसेंट वैल्यू बचती है, दो परसेंट, दो अंक के पहले पॉइंट लगा दे तो वो अपने आप में एक परसेंट बच जाती है, यानी कि ढाई रुपये, ढाई रुपये एक परसेंट की वैल्यू। तो एक का कितना गुना दिया है परसेंट में, चार गुना। तो एक का अगर मैं चार गुना कर देता हूँ चार परसेंट निकल जाएगी, ढाई का भी चार गुना कर दो आप, तो ढाई का चार गुना कितना होता है, दस। तो ढाई सौ रुपये में दस जोड़ देंगे और बेच देंगे तो कितने हो जाएंगे, दो सौ साठ रुपये, अर्थात वो दो सौ साठ रुपये में बेची गई होगी। या फिर आपको इस प्रकार से नहीं निकालना तो इस प्रकार से निकाल लो, ढाई सौ का चार परसेंट लाभ लेकर बेच दी तो सौ में चार प्लस कर दो, कितने हो गए, एक सौ चार हो गए, और बटे में क्या आ गए, हंड्रेड परसेंट हटेगी। तो चार से कैंसिल आउट करेंगे तो कितने आएंगे, छब्बीस, और चार से कैंसिल आउट करेंगे तो कितने आएंगे, पचास, और पच्चीस, पच्चीस आएगा, पचास नहीं पच्चीस, पच्चीस से कैंसिल आउट करेंगे कितने हो जाएगा, दस बार, और छब्बीस में दस का इंटू करना मतलब एक जीरो चिपका देना है आखिरी में, यानी कि दो सौ साठ रुपये यहाँ से आ रही है वैल्यू, अर्थात दो सौ साठ रुपये में उसको बेचना पड़ेगा, चार परसेंट का लाभ हो जाएगा। ये अगला क्वेश्चन देखो आप, अगला क्वेश्चन लगा दिया मैंने स्क्रीन पर। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि नौ सौ रुपये में अपनी गाय बेचकर सौ रुपये की हानि सहता है। नौ सौ रुपये में बेच दी, सौ रुपये की हानि सह ली, इसका मतलब नौ सौ रुपये में बेचने से सौ रुपये की हानि हो गई, मतलब खरीदा कितने में होगा, सौ, एक हज़ार रुपये में, एक हज़ार रुपये में खरीदा होगा, क्योंकि सौ परसेंट हानि को हमने जोड़ दिया।
हानि में, हानि जब होगी तो उसको विक्रय मूल्य में जोड़ देंगे तो क्रय मूल्य निकल जाएगा, और लाभ वाली विक्रय मूल्य में से हम लाभ को घटा देंगे तो क्या निकल जाएगा, क्रय मूल्य निकल जाएगा। यहाँ हानि हो रही सौ रुपये को तो जोड़ देंगे क्रय मूल्य निकल जाएगा। तो नौ सौ रुपये में बेचा, सौ रुपये की हानि हुई तो यानी कि एक हज़ार रुपये उसका क्या होगा, क्रय मूल्य होगा। तो उसे प्रतिशत में बताना है। अब cp कितने की है, एक हज़ार रुपये की, और यहाँ पर हानि कितने की हुई, हानि कितने की हुई, दस सौ रुपये की, सौ रुपये की। अब एक अंक के पहले पॉइंट लगा देंगे, दस परसेंट रह जाती है और दस परसेंट वैल्यू कितनी है, सौ है, तो यहाँ भी तो सौ ही है, तो दस परसेंट की वैल्यू सौ आ गई, दस परसेंट हानि हुई थी उसको, मतलब कि यानी कि एक नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन जब देखेंगे कि विजय ने एक किताब पचास रुपये में खरीदी और पचपन रुपये में बेच दी, तो उसे प्रतिशत लाभ कितना हुआ। भैया cp कितनी थी उसकी, cp कितनी थी उसकी, पचास रुपये, तो cp थी उसकी पचास रुपये और sp आपको बताना है, sp तो आपको बताना क्या दी हुई है पचपन रुपये, कितनी दी है, पचपन रुपये दी है। तो यहाँ पर क्या करने वाले हैं हम, अब यहाँ पर देखो लाभ कितने का हो गया, आप बोलोगे भैया लाभ तो पाँच रुपये का हो गया, यहाँ कितने का हो गया, पाँच रुपये का। अब एक अंक के पहले पॉइंट लगाया, कितना आया, दस परसेंट, दस परसेंट की वैल्यू कितनी है, पाँच, तो पाँच ही तो यहाँ है, तो दस परसेंट का लाभ हो गया, पाँच रुपये बराबर है दस परसेंट, अर्थात सी नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। या फिर आप ऐसा देख लो कि पाँच रुपये का लाभ हुआ और लाभ हानि किस पे होती है, क्रय मूल्य पर, कितने थे, पचास, और परसेंटेज के लिए क्या लगा देंगे हंड्रेड, तो पचास एकम पचास, पचास दूने सौ, पाँच दूने दस, इस प्रकार से भी आप क्या निकाल सकते हो, परसेंटेज निकाल सकते हो। देखिए दस परसेंट वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पर, आंसर आ जाएगा दस परसेंट। अगला क्वेश्चन देखो आप, किसी ग्राहक को एक मोटरसाइकिल जिसका अंकित मूल्य चालीस हजार है और खरीदने के लिए चौवालीस आठ सौ रुपये देने पड़ते हैं, मोटरसाइकिल का बिक्री मूल्य बताइए, परसेंट में बताना है, बिक्री कर क्या है, खरीदी कितने में, चालीस हजार में, कितने में खरीद ली, चालीस हजार में, बेच कितने में दी, चौवालीस आठ सौ में बेच दी, कितने में बेच दी, चौवालीस आठ सौ में बेच दी। अब यहाँ देखो लाभ कितने का हो रहा है भैया, भाई खरीदी इतने में और बेच इतने में दी, तो लाभ ही तो हो रहा है क्योंकि ज़्यादा में बेची ना इसलिए, तो चार हज़ार आठ सौ रुपये का लाभ हुआ, चार हज़ार आठ सौ रुपये का लाभ हुआ। अब यहाँ से निकालते हैं हम, क्या निकालें, या एक तो परसेंटेज हम पॉइंट वाली निकाल ले, देखो एक अंक के पहले पॉइंट लगाया कितना आया चार हज़ार, तो चार हज़ार तो इसमें है, आठ सौ और निकालना, तो दो अंक के पहले पॉइंट लगाया तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी बच गई चार सौ रुपये, तो दस परसेंट तो चार हज़ार पहले से ही थे, अब एक परसेंट की वैल्यू चार सौ और यहाँ आठ सौ लाना है तो दो परसेंट की वैल्यू आठ सौ हो जाएगी, तो दस परसेंट ये और दो परसेंट वो बारह परसेंट का लाभ हो जाएगा। तो इस प्रकार से अगर निकालेंगे तो हम लेकिन हमें निकालना है हमारे कॉन्सेप्ट से। भैया देखो कि अड़तालीस सौ रुपये का क्या हुआ, यहाँ पर लाभ हुआ, और लाभ हानि हमेशा किस पे निकालते हैं, क्रय मूल्य पर निकालते हैं। और परसेंटेज निकालने के लिए क्या लगा देंगे, हंड्रेड। तो एक दो तीन और चार, एक दो तीन चार, चार से कैंसिल आउट किया, कितने आए, बारह। तो बारह परसेंट का यहाँ पर क्या होगा, लाभ होगा या फिर बिक्री कर होगा बारह परसेंट, अर्थात ए नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन दिया आपको स्क्रीन पर दिया है, इसको सोल्व करना आप। दस परसेंट तथा बीस परसेंट की क्रमवार कटौती किस एक, एक मात्र के बराबर है। तो यहाँ पर हम सक्सेसिव परसेंट लगाएंगे। सक्सेसिव परसेंट लगाएंगे तो भैया पहले दस परसेंट का दिया, फिर बीस परसेंट का छूट दी है, और छूट आ रही तो आखिरी में क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और दस इंटू बीस, दस इंटू बीस अपॉन में हंड्रेड। तो ये क्या कॉन्सेप्ट है, X plus Y, X plus Y. तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस, और देखो ये प्लस वाली बात है, डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, डिस्काउंट का मतलब क्या, छूट ही होती है। क्या होती है, छूट, यानी कि कम करा, क्या किया, कम किया। या फिर आप इस प्रकार से यहाँ पर भी छूट दी है, यहाँ पर भी छूट दी है, और माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो क्या हो जाएगा, प्लस, यानी कि एक्स वाई अपॉन में हंड्रेड, ये वाली वैल्यू लग जाएगी। अर्थात हम ये कहाँ देखेंगे, ये क्यों देखें हम, लेकिन हमें तो डायरेक्ट संख्याओं पे वर्क करो ना आप। यहाँ पर डिस्काउंट इस प्रकार से लिख सकते हैं हम, क्योंकि दोनों ही डिस्काउंट है, तो दस प्लस बीस और यहाँ क्या आ जाएगा माइनस, इसलिए डिस्काउंट है। अब आप सोच रहे होंगे कि पहले माइनस माइनस बताया, अरे जब संख्याओं पे वर्क करेंगे दोनों डिस्काउंट है तो इसको क्या कर लेंगे, प्लस प्लस में ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ माइनस में ले लिया, बात एक ही है। लेकिन भाई आपको तो करना है कि भैया हमें तो उससे ही करना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। माइनस दस माइनस बीस, माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो दस इंटू बीस अपॉन में हंड्रेड, कोई दिक्कत थोड़ी है, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, माइनस दस माइनस बीस कितने हो गए, माइनस के तीस हो गए, और प्लस के कितने हो गए, दो, दो एकम दो, तो तीस में से दो गए तो बचे कितने, माइनस के अट्ठाईस बचे। क्या बचे, माइनस के अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस परसेंट यहाँ पर क्या होगा, समतुल्य बट्टा होगा, समतुल्य डिस्काउंट होगा, यानी कि या तो दो छूट दे दो या फिर अकेले अट्ठाईस परसेंट की छूट दे दो, तो अट्ठाईस परसेंट आ गया। तो इसको इस प्रकार से भी कर सकते हैं और इसको इस प्रकार से भी कर सकते हैं। मान के चलते हैं कि हमेशा और हमेशा किस पे दी जाती है डिस्काउंट, हमेशा और हमेशा दिया जाता है डिस्काउंट एमआरपी पर। किस पर दिया जाता है, एमआरपी पर। अगर एमआरपी कितनी है यहाँ पर, हंड्रेड है, एमआरपी कितनी है, हंड्रेड। पहला डिस्काउंट मिला दस का, पहला डिस्काउंट मिला दस का, कितने बज गए, नब्बे। फिर डिस्काउंट मिला कितने का, बीस का। तो जब बीस का डिस्काउंट मिला तो सौ में से बीस गए होंगे तो कितने बचे होंगे, अस्सी। तो अस्सी अपॉन में हंड्रेड, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, नौ आठ कितने हो गए, बहत्तर। यानी कि आखिरी जो वैल्यू बचेगी अब मैं बेच दूंगा बहत्तर पे, यानी कि बहत्तर वैल्यू बची। हमने माना कितना था, एमआरपी को मैंने माना था सौ और बेच कितने में दिया, बहत्तर में, तो यानी कि अट्ठाईस का डिस्काउंट दिया कि नहीं दिया, अट्ठाईस परसेंट का डिस्काउंट दिया कि नहीं दिया, तो आप बोलोगे कि हाँ दिया। तो इस प्रकार से भी आप इसको सोल्व कर सकते हो, लेकिन सक्सेसिव बेस्ट तरीका है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखो, एक चाय दुकानदार ने 80 किलोग्राम चाय अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम की दर से, 120 किलोग्राम चाय सौ रुपये प्रति किलोग्राम की दर से लिया। मिश्रित चाय को किस भाव से बेचे कि उसे 25 परसेंट का लाभ हो जाए। तो यहाँ पे देखो आप 80 किलोग्राम चाय, भैया 80 केजी, 80 केजी चाय खरीद ली है उसने, एक कितने कितने रुपए, अस्सी रुपये पर केजी, अस्सी रुपये पर केजी के हिसाब से खरीदी। तो यानी कि कुल कुल कितना हो जाएगा, आठ अटैया चौंसठ और डबल जीरो, यानी कि इतने रुपए खर्च हो जाएंगे। उसके बाद में फिर हुआ क्या, एक सौ बीस के जी चाय खरीदी, फिर एक सौ बीस के जी चाय खरीदी कितने में, सौ में, सौ रुपये पर केजी के हिसाब से खरीदी, अर्थात एक सौ बीस में सौ का इंटू करूंगा तो कुल कितना हो जाएगा, कुल बारह हज़ार, कितना हो जाएगा, बारह हज़ार। यानी कि इसका इंटू कहाँ कर दिया मैंने, यहाँ कर दिया, बारह और एक जीरो यहाँ है, दो जीरो यहाँ, तीन जीरो आ गई बारह के बाद में। तो टोटल कितना हुआ, बारह हज़ार यहाँ है और छः हज़ार आठ सौ छः हज़ार चार सौ ये, तो आठ हज़ार चार सौ हो गए। कितने हो गए, आठ हज़ार चार सौ नहीं, अट्ठारह हज़ार चार सौ, कितने, अट्ठारह हज़ार चार सौ रुपये। तो कुल खर्च इतना हुआ, कुल खर्च कितना हुआ, अट्ठारह हज़ार चार सौ। इसका मतलब अभी तो हमें क्या करना है, पच्चीस परसेंट का लाभ भी कमाना है। तो यहाँ पर अट्ठारह हज़ार चार सौ का पच्चीस परसेंट लाभ कमाना है, तो पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, एक बटे चार, चार पे एक का लाभ कमाना मतलब पाँच बटे चार, चार से कैंसिल आउट किया, चार चौके सोलह, दो बज गए चौबीस, चार छंग चौबीस और डबल जीरो, यानी इंटू करेंगे जीरो की जीरो और जीरो की जीरो, पाँच छक तीस की जीरो बज गए तीन, पाँच चौके बीस और तीन कितने हो गए तेईस, यानी कि तेईस हजार रुपये में हमें पच्चीस परसेंट का लाभ भी है इसमें। अब हमें यहाँ पर देखना होगा कि पर केजी की मूल्य क्या है, पर केजी का मूल्य क्या है। तो टोटल हमने जोड़ करके तेईस हज़ार रुपये आए थे। अब यहाँ एक सौ बीस के जी तो यहाँ खरीदी थी और अस्सी के जी यहाँ खरीदी थी, तो अस्सी के जी एक सौ बीस के जी टोटल कितनी हो गई, दो सौ के जी हो गई। अब हम प्रति केजी का भाव निकालेंगे, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, दो से कैंसिल आउट किया, कितने आ गए एक सौ पंद्रह। तो एक सौ पंद्रह रुपये पर केजी का क्या रहेगा, यहाँ पर भाव रहेगा एक सौ पंद्रह, यानी कि डी नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। ये देखो आप अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं यहाँ पर। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इसको मिटा देता हूं मैं और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक साइकिल पंद्रह परसेंट लाभ पर बेची गई, दस परसेंट कम मूल्य पर खरीदी होती और पैंतीस रुपये कम में बेचा था तो बीस परसेंट का लाभ है। तो सबसे पहले तो हम बात कर लेंगे कि यहाँ पर पंद्रह परसेंट लाभ पर बेची, तो यहाँ पर सेल कर दिया उसने कितने में, पंद्रह परसेंट लाभ, मतलब कि एक सौ पंद्रह में कर दिया सेल। लेकिन वो बोल रहा है cp. अब cp कितनी मान ली मैंने, cp मान ली भैया मैंने सौ रो, कितने सौ। अगर दस परसेंट कम में खरीदी होती, मतलब कि खरीदी कितने में होती, दस परसेंट का मतलब कि नब्बे में खरीदी होती। कितने में खरीदी होती, नब्बे में खरीदी होती, तो उसे बीस परसेंट का लाभ होता। कितने में, बीस परसेंट का लाभ होता। तो इसका बीस परसेंट, एक अंक के पहले पॉइंट लगाया दस परसेंट, दस परसेंट का दुगना बीस परसेंट होता तो नौ का दुगना कितना हो जाएगा, अठारह। तो यहाँ से क्या कर दे, अठारह प्लस कर देंगे, क्योंकि लाभ है ना यहाँ पर, तो इसमें क्या कर देंगे, अठारह प्लस कर देंगे। तो यहाँ पर जब अठारह प्लस करेंगे, अठारह प्लस करेंगे, पच्चीस, बीस परसेंट की वैल्यू है ये, अठारह प्लस करेंगे तो कितने हो जाएंगे, एक सौ आठ। कितने हो जाएंगे, एक सौ आठ में अब वो सेल कर देगा। क्या कर देगा, सेल। अब मुझे बता सबसे एक सौ पंद्रह में खरीद रहा था, एक सौ आठ में खरीदा, तो कितने कम में खरीदा? आप बोलोगे भाई सात यूनिट कम में खरीदा, सात यूनिट कम में खरीदा। लेकिन रुपए में कितना खरीदा था, पैंतीस रुपए में कितना खरीदा था, पैंतीस रुपए। तो इसका मतलब ये है कि सात यूनिट की वैल्यू पैंतीस रुपए है। पूछा क्या है इसने, साइकिल का क्रय मूल्य बताना है। तो यहाँ पर सात एकम सात और सात पंजे पैंतीस, तो यहाँ पर देखो एक परसेंट की वैल्यू कितनी है, पाँच रुपये। यहाँ पर डबल जीरो लगा दो, क्योंकि हमने क्रय मूल्य सौ माना था, तो यहाँ पर भी क्या लगा दो, डबल जीरो लगा दो, अर्थात पाँच सौ रुपये उसका वास्तविकता में क्रय मूल्य होगा, यानी कि सी नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन।